Hello everyone, Archana Sanjay Gupta के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ कुकिंग और क्लीनिंग से रिलेटेड किचन के कुछ बहुत ज़रूरी टिप्स शेयर कर रही हूँ, जो कि हमारे डेली लाइफ में बहुत काम आ सकते हैं। अगर आपके आलू बाजार से घर लाने के बाद बहुत ही जल्दी स्प्राउटेड यानी कि अंकुरित होकर ख़राब होने लगते हैं तो आलू को लंबे समय तक ताज़ा रखने और अर्ली स्प्राउटिंग से बचाने के लिए आलू की टोकरी में आलू के साथ एक या दो सेब जरूर रखें, क्योंकि सेब से एथिलीन गैस रिलीज होती है जो कि आलू को लंबे समय तक ताज़ा रखने में हेल्प करती है। साथ ही आलू जल्दी खराब ना हो इसलिए उन्हें घर के किसी डार्क एंड ड्राई प्लेस में रखना चाहिए और हो सके तो आलू को प्याज के साथ कभी ना रखें, क्योंकि आलू को प्याज के साथ रखने से आलू बहुत ही जल्दी अंकुरित होकर खराब होने लगते हैं। अक्सर ब्राउन शुगर को लंबे समय तक स्टोर करने से ब्राउन शुगर काफ़ी हार्ड हो जाते हैं। ऐसे हार्ड शुगर को कंटेनर से निकालकर यूज़ करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ब्राउन शुगर को फिर से सॉफ्ट बनाने के लिए उन्हें 30 टू 60 सेकंड्स के लिए माइक्रोवेव में गर्म करें। माइक्रोवेव में गर्म करने से ब्राउन शुगर पहले की तरह सॉफ्ट हो जाएंगे, जिन्हें आप माइक्रोवेव से निकालकर और थोड़ा जेंटली प्रेस कर पहले की तरह भुरभुरा कर उनके एक एक दाने अलग कर सकते हो। कई बार लकड़ी के चॉपिंग बोर्ड और यूटेंसिल्स को पानी से धोने या उन्हें पानी में लंबे समय तक रखने से उनमें क्रैक्स आ जाते हैं। इस वजह से वुडन यूटेंसिल्स जल्दी खराब होकर टूटने लगते हैं। ऐसा ना हो इसलिए लकड़ी के बर्तनों को हमेशा धोने के बाद तुरंत साफ कपड़ों से पोंछकर और अच्छी तरह से सुखाकर रखना चाहिए और सूखने के बाद उन पर ऑयलिंग जरूर करें। ऐसा करने से लकड़ी के बर्तनों की क्वालिटी इंप्रूव होती है और वुडन यूटेंसिल्स की लाइफ बढ़ जाती है, वो लंबे समय तक टिकते हैं। आप अपने वुडन यूटेंसिल्स पर वीक में कम से कम एक बार ऑयल जरूर अप्लाई करें। वैसे ऑयलिंग के लिए आप कोई भी कुकिंग ऑयल अप्लाई कर सकते हो। मैं यहाँ कोकोनट ऑयल अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि कोकोनट ऑयल लाइट होने की वजह से वुड में बहुत ही जल्दी ऑब्जर्व हो जाते हैं। लेकिन अगर ऑयल लगाने के दो से तीन घंटे बाद भी आपको आपके यूटेंसिल्स ऑयली या स्टिकी लग रहे होंगे तो आप एक पेपर की हेल्प से यूटेंसिल्स को वाइप कर ले ताकि यूटेंसिल्स यूज करते समय ऑयल आपके हाथों में ना लगे। कई बार हम डेयरी से एक्स्ट्रा पनीर ले आते हैं और पनीर ख़राब ना हो जाए इसलिए पनीर को फ्रीजर में स्टोर किया जाता है, जिसे यूज़ करने से चार से पाँच घंटे पहले फ्रीजर से निकालकर रूम टेम्परेचर में रखने से पनीर सॉफ्ट हो जाते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप जल्दबाजी में हो और आपके पनीर पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हुए हैं, तो ऐसे में पनीर के हार्ड होने की वजह से उनके पीसेस कट करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो पनीर जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसलिए सबसे पहले आप एक बर्तन में पानी उबालें। अब उबले हुए पानी में पनीर को 10 से 15 मिनट के लिए भिगा कर रखें। ऐसा करने से आपके पनीर बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट हो जाएंगे। इवन कई लोग ये शिकायत करते हैं कि फ्रीजर में रखे हुए पनीर की सब्जी बनाने पर सब्जी में पनीर हार्ड हो जाते हैं, इतने फ्रेश नहीं लगते। तो फ्रीजर से पनीर निकालकर नेक्स्ट टाइम पनीर की सब्जी बनाने से पहले ये प्रोसेस जरूर अपनाएं, आपकी शिकायत जरूर दूर हो जाएगी।
अक्सर पनीर की सब्जी बनाते समय सब्जी ज़्यादा स्वादिष्ट बने, इसलिए पनीर को ग्रेवी में डालने से पहले हम पनीर को डीप फ्राई करते हैं। लेकिन आपने ये नोटिस किया होगा कि पनीर को डीप फ्राई करने से पनीर की सब्जी में पनीर रबड़ की तरह चीवी और हार्ड हो जाते हैं। ऐसा ना हो इसलिए पनीर डीप फ्राई करते समय एक बर्तन में गर्म पानी कर स्टोव के पास रखें और पनीर डालने के तुरंत बाद पनीर को पानी में डालते जाए। इस तरह पनीर को तलने के बाद तुरंत गर्म पानी में डालने से पनीर बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट हो जाते हैं। साथ ही पनीर में जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो भी पानी में रिलीज हो जाता है और मुलायम होने की वजह से पनीर सब्जी की ग्रेवी को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है। इससे आपकी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट और मुंह में घुलने वाली बनती है। कई बार शुगर को स्टोर करने पर उसमें चींटियां लग जाती है, तो शुगर को चींटियों से बचाने के लिए चीनी के डिब्बों में चीनी के साथ तीन से चार लौंग रख दीजिए। शुगर के कंटेनर में लौंग रखने से उनमें चींटियां नहीं लगती। अगर आप चाहते हो कि पालक पनीर की सब्जी बनाते समय पालक की ग्रेवी का कलर चेंज होकर डार्क ना हो जाए और पालक पनीर की सब्जी न्यूट्रिएंट से भरपूर स्वादिष्ट बने, तो सबसे पहले पालक पनीर की सब्जी बनाते समय पालक को अच्छी तरह धोकर कुकर में रख दीजिए। यहाँ कुकर में हमने सिर्फ पालक डाले हैं, पालक के साथ पानी बिल्कुल नहीं डालना है। साथ ही पालक में अराउंड वन टीस्पून शुगर डालना है। चीनी डालने से पालक का रंग ज़्यादा चेंज नहीं होता, साथ ही सब्जी भी बहुत स्वादिष्ट बनती है। इसके बाद अब कुकर को बंद करने से पहले हमने कुकर के ढक्कन से सीटी निकाल कर साइड में रख देना है। देन हम कुकर बंद कर पालक को धीमी आंच पर केवल फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए ही पकाएंगे। कुकर के ठंडा होने पर आप देखोगे कि पालक अच्छी तरह गल गए हैं। अब पालक में से जो एक्स्ट्रा पानी निकला है उसे पालक के साथ पीसकर पालक की ग्रेवी बनाएं। ऐसा करने से पालक के अंदर जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो वेस्ट नहीं होते और पालक की ग्रेवी बहुत ही स्मूथ और क्रीमी बनकर तैयार हो जाएगी। और पालक की इस ग्रेवी से जब आप पालक पनीर की सब्जी बनाएंगे, सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। मिठाई बनाते समय इलायची से इलायची के छिलके अलग निकालकर फेंके नहीं, बल्कि इलायची के छिलकों को चाय पत्ती के साथ चाय पत्ती के कंटेनर में रखने से चाय बनाते समय चाय में से बिना इलायची डाले इलायची की बहुत अच्छी महक आती है। साथ ही इलायची फ्लेवर की बहुत ही बढ़िया चाय बनती है। मिठाई बनाते समय चार से पाँच इलायची के दाने अलग कर इलायची के दानों को अगर एक या दो टेबलस्पून शुगर के साथ मिक्सर में पीसोगे तो मिक्सर में बहुत ही जल्दी आसानी से इलायची का पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। ऐसा करने से मिक्सर में बिल्कुल भी इलायची का दाना नहीं रह जाता, बल्कि इलायची और शुगर का एक अच्छा सा ड्राई पाउडर बनकर तैयार हो जाता है, जिसे आप मिठाई बनाते समय इस्तेमाल कर सकते हो। स्टील के बर्तनों से तेल का दाग निकालने के लिए सबसे पहले उस बर्तन में पानी गर्म करें। बर्तन में उतना ही पानी डालें जहां तक बर्तन में आपको तेल का दाग दिखाई दे। जैसे ही पानी बॉईल होने लगे, बर्तन में एक से दो टेबलस्पून बेकिंग सोडा, आधा नींबू और around half teaspoon dish liquid डालें। अब बर्तन को तीन से चार मिनट के लिए ढक दे और पानी जब उबलने लगे हमें स्टोव बंद कर देना है। और तुरंत जब बर्तन हल्का ठंडा हो जाए मेटल स्क्रब की हेल्प से हमें दाग को स्क्रब करके हटाना है। इस प्रोसेस की हेल्प से बहुत ही कम मेहनत में पुराने से पुराना तेल का दाग आप अपने स्टील के बर्तनों से आसानी से निकाल सकते हो। तो अगर आपको मेरे किचन के टिप्स यूजफुल लगे हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching my video.